नमस्कार दर्शकों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Astrojourney A Divine Voice पर। दर्शकों, फ्री भृगु नंदी नाड़ी कोर्स के अंदर इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम डिस्कस करेंगे कि परिवर्तन योग, PLANETARY EXCHANGE, परिवर्तन योग कैसे काम करता है और भृगु नंदी नाड़ी के अंदर हम परिवर्तन योग को किस तरीके से एनालिसिस करते हैं, ये मैं आपको आज विद एग्जाम्पल बताऊंगा। इससे पहले मैं अपने दर्शकों के लिए बता दूं कि जब प्लेनेटरी पोजीशन जो होती है एक दूसरे की राशि में होती है तो उसे परिवर्तन योग बोलते हैं। जैसे सिंह राशि के अंदर गुरु बैठा और गुरु की राशि मीन के अंदर जो है सूर्य बैठा, ठीक है, तो इस इसे बहुत ही इंपॉर्टेंट योग माना गया है। ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट योगों में से एक है और परिवर्तन योग आपके जीवन में जरूर फलित होता है। ये आपके जीवन में जो है अकस्मात, ऑल ऑफ अ सडन जो है बहुत ही अच्छी या बुरी घटनाएं हो सकती हैं इस योग की वजह से। ये डिपेंड करता है कि जहां जहां ये प्लैनेट्स बैठे हुए हैं वहां पर और दूसरे प्लैनेट्स इनके साथ कौन से बैठे हुए हैं। अगर तो दुश्मन प्लैनेट है तो वो जरूर जरूरत जरूर है कि बुरे उसके परिणाम हो सकते हैं। अगर मित्र प्लेनेट है तो हो सकता है उसके अच्छे परिणाम हो सकते हैं। इससे कि पहले हम अपने डिस्कशन को आगे बढ़ाएं, मेरा आप सबसे अनुरोध है कि अगर आपको ये फ्री भृगु नंदी नाड़ी कोर्स अच्छा लग रहा है तो कृपया इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। एक क्वेश्चन जो है दर्शकों की तरफ से हमेशा आता है कि आप डिग्री के बारे में बताएं, ये बताएं। उसके लिए मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मैं बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में इस यहाँ ये वीडियोस डाल रहा हूं और ये बेसिक कोर्स है। इसमें हम बेसिक चीजों से लेके एडवांस की तरफ बढ़ेंगे और इसकी जो प्लेलिस्ट है उसमें पार्ट वन से स्टार्ट हो गए हैं और ये ट्वेंटी फर्स्ट पार्ट है, ठीक है। अगर आप नए जुड़ रहे हैं तो इस सीरीज को आप पार्ट वन से वॉच करना स्टार्ट करें, ठीक है। अगर फिर भी आपका कोई डाउट अगर रह जाता है तो जरूर मैं कमेंट्स के अंदर उसका रिप्लाई करूंगा, लेकिन जो चीजें मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं आप उनको वापस पार्ट वन से देखना चालू करें, सो that कि आपको हर चीज जो है क्लियर हो जाए। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह जाता है तो you are most welcome to send your queries. आप अपना कमेंट करें, मैं उस उस कमेंट को जरूर एंटरटेन करूंगा। लेकिन जो चीजें ऑलरेडी पढ़ाई जा चुकी हैं वो आप पहले एक बार वीडियो को जरूर देखें, इस प्लेलिस्ट को जरूर फॉलो करें, क्योंकि ये जो वीडियो है इंग्लिश और हिंदी दोनों में आ रहे हैं। अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं तो हिंदी प्लेलिस्ट को फॉलो करें और इंग्लिश में अगर आप कंफर्टेबल हैं तो इंग्लिश की प्लेलिस्ट को फॉलो करें। तो आइए आज हम अपनी चर्चा को स्टार्ट करते हैं।
देखिए दर्शकों, परिवर्तन योग मैं एक बार फिर से बता दूं कि जब दो हर प्लेनेट को कोई ना कोई राशि अलॉट की गई है, उसकी लॉर्डशिप हर राशि की किसी ना किसी प्लेनेट के पास है, और जब प्लैनेट्स एक दूसरे की राशियों में बैठ जाते हैं जाकर, तो उसे परिवर्तन योग बोला गया है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ देखिए, सूर्य और बृहस्पति का परिवर्तन योग है, ठीक है। सूर्य जो है बृहस्पति की मीन राशि में बैठा है और बृहस्पति बृहस्पति के बृहस्पति जो है सिंह राशि में सूर्य की राशि में बैठा हुआ है। तो दोनों एक दूसरे की राशि में बैठे हैं और वैसे भी ये आपस में मित्र ग्रह हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि सूर्य जो है वो शुक्र और चंद्रमा के साथ है। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि मैं आपको एक छोटे छोटे टेक्निक्स एंड टिप्स इसमें देता जाऊंगा कि कैसे जो है जो रिजल्ट्स हैं वो कारक तत्वों को मिला के हम जब बोलते हैं तो कई बार हम देखते हैं कि वो रिजल्ट्स वे, वेरी कर रहे हैं, वो क्यों करते हैं। ये सबसे बड़ा डाउट रहता है जब हम भृगु नंदी नाड़ी करते हैं, ठीक है। तो वो मैं आपको बताऊंगा ये चीज। अब सबसे पहले हम चार्ट के ऊपर आते हैं। यहाँ देखिए राहु जो है ग्यारहवें स्थान में है। तो हमने अब तक क्या पढ़ा है, हमने अब तक क्या डिस्कस किया है? हमने ये डिस्कस किया है कि जिस प्लेनेट को हम एनालिसिस कर रहे हैं वहां से दूसरी राशि में, पंचम राशि में, तीन सात ग्यारह में या एक पांच नौ में कोई प्लेनेट बैठा है तो वो उसके कारक तत्वों को इफेक्ट करता है। अब देखिए सूर्य, शुक्र और चंद्रमा से बारहवें राहु बैठा हुआ है, सबसे पहली बात ये हमने ऑब्जर्व किया। और हम ऑलरेडी बात कर रहे हैं PLANETARY EXCHANGE। यहां मैंने सभी नवग्रहों को नहीं दिखाया है, जस्ट यही एज अ एग्जांपल मैं मतलब कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए बता रहा हूं, ठीक है। यहां पर आप देखेंगे कि बृहस्पति के साथ केतु है, सूर्य के साथ शुक्र और चंद्रमा है, ठीक है। अब सूर्य जो है उसके साथ स्त्री कारक ग्रह है, स्त्री ग्रह है, और जो शुक्र और चंद्रमा है ये सुंदर स्त्रियों को इंडिकेट करते हैं, सिग्निफाई भी करते हैं। फिर हम देखेंगे कि उसके पीछे राहु है, फिर बृहस्पति के साथ केतु है। अब क्योंकि सूर्य और बृहस्पति का एक्सचेंज है तो आप ये मानकर चलिए कि सूर्य पंचम राशि में भी बैठा हुआ है और बृहस्पति बारहवीं राशि में भी बैठा हुआ है। या आप ये कह सकते हैं कि सूर्य का कनेक्शन केतु से भी हो रहा है और बृहस्पति का कनेक्शन जो है शुक्र, चंद्र और राहु से भी बन रहा। अब ये ये जो इंसान जातक है, क्योंकि केतु जो है मोक्ष का कारक है, केतु संन्यास का कारक है, केतु वैराग्य का कारक है, केतु ध्वजा का कारक भी, केतु रिलीजन का आ, मतलब रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस का लॉ का कारक भी है। बृहस्पति जो है वो जीव कारक है। अब जीव क्या है, फर्स्ट हाफ ऑफ लाइफ के अंदर जो जीव है यहाँ पर, वो उसका वैराग्य संन्यास में बहुत ज्यादा रुचि रहती है, वो एक साधक बन जाता है, संन्यासी बन जाता है और आध्यात्मिक क्षेत्र के अंदर बहुत ज्यादा उन्नति करता है, उसकी ध्वजा लहराती है अध्यात्म के क्षेत्र के अंदर, ठीक है। लेकिन बृहस्पति और सूर्य जो है परिवर्तन करके बैठे हुए हैं। अब यहां पर आप ये देखिए कि जब फर्स्ट पार्ट ऑफ लाइफ के अंदर बृहस्पति बृहस्पति केतु के साथ है, तो यहां इंसान स्पिरिचुअलिज्म, अध्यात्म और धर्म के क्षेत्र में अपनी ध्वजा लहराता है और एक सन्यासी का जीवन व्यतीत करता है, साधनाएं करता है, मंत्र सिद्धियां करता है, बहुत कुछ करता है अध्यात्म के क्षेत्र में। लेकिन जब हम देखते हैं, अब हम देखते हैं कि जब परिवर्तन से हम इन्हें देखेंगे, परिवर्तन की निगाह से देखेंगे, तो बृहस्पति जो है वो बारहवें भाव में स्त्री ग्रहों के पास चला जाता है, शुक्र और चंद्र के पास, और सूर्य जो है केतु के साथ आ जाता है। अब क्योंकि ध्वजा इंसान की ऑलरेडी लहरा रही है, लेकिन यहां मैं बता दूं कि केतु सूर्य को जो है वो आंशिक रूप से ग्रहण भी लगा देता, ठीक है। बहुत से लोग बोलते हैं कि केतु सूर्य बृहस्पति है, ध्वजा योग है, नो डाउट है, प्रसिद्धि देता है इंसान को, लॉ के फील्ड में, एडमिनिस्ट्रेशन के फील्ड में, लॉ इसके किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट या किसी आध्यात्मिक इंस्टीट्यूट में उच्च पद पर पहुंचाता है। लेकिन <clears throat> केतु सूर्य को मध्यम भी कर देता है, आंशिक रूप पर ग्रहण भी लगा देता है। अब यहां पर राहु सूर्य के बैक साइड में है, जब बृहस्पति वहां पर जाता है तो बृहस्पति के ऊपर राहु का इफेक्ट भी आता है और स्त्री ग्रहों का इफेक्ट भी आता है, ठीक है। अब आप ये देखिए कि चंद्रमा जो है और शुक्र जो है, ये स्त्री कारक ग्रह है, सुंदर स्त्री कारक। अब सूर्य जो है पॉलिटिशियन को भी सिग्निफाई करता है, सूर्य पॉलिटिशियन को सिग्निफाई करता है, और बृहस्पति जब स्त्री ग्रहों से मिलता है सेकंड पार्ट ऑफ लाइफ के अंदर, तो सूर्य जो है पॉलिटिशियन है, तो एक पॉलिटिशियन जो है जातक को स्त्रियों से इंट्रोड्यूस करवाता है। और क्योंकि शुक्र यहां पर बारहवें भाव में उच्च का है, तो वो जो सुंदर स्त्रियों से ये जातक जो है संपर्क में आता है, तो वो स्त्रियां बहुत ही आ, अमीर या उच्च घराने की होती हैं। ठीक है, अब जो जातक सन्यासी का जीवन व्यतीत कर रहा था वो भोग की तरफ मुड़ जाता है, अब वो भोग में इन्वॉल्व हो जाता है और उन्हें इस इन स्त्रियों से मिलाने वाला रहता है एक पॉलिटिशियन, जिसका सिग्निफिकेटर जो है या कारक जो है वो सूर्य है। ठीक है, सूर्य राहु एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन भी है किसी पॉलिटिशियन के जन्म पत्री के अंदर। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखिए कि एक तरफ तो इंसान फर्स्ट हाफ के अंदर स्पिरिचुअल है, अध्यात्म की तरफ है, धर्म की तरफ है, लेकिन सेकंड आई लाइफ के पार्ट के अंदर जब दूसरा पक्ष इफेक्ट में आता है तो जीव के ऊपर स्त्री ग्रहों का प्रभाव आ जाता है, राहु का प्रभाव आ जाता है। राहु सीक्रेट अफेयर्स को भी इंडिकेट करता है। ठीक है, तो जीव के ऊपर राहु का प्रभाव और स्त्री ग्रहों का प्रभाव आता है। अब जीव जो है योगी से भोगी बन जाता है। ठीक है, योग से अध्यात्म के क्षेत्र से उसका ध्यान हटकर भोग में चला जाता है later second part of life के अंदर। अब यहां आप देखिए कि सूर्य का जब परिवर्तन होता है तो वो केतु के पास जाता है, जिस जो कि उसका शत्रु ग्रह है, और बृहस्पति जो है शुक्र और चंद्रमा के पास जाता है और वहां उसका राहु का इफेक्ट आ जाता है। राहु भी बृहस्पति का शत्रु ग्रह है। तो यहां पर परिवर्तन योग जो होता है उसमें जो अच्छे इफेक्ट्स आने की बजाय जातक को आ, मतलब भोग की तरफ ले जाते हैं, संन्यास से, अध्यात्म के क्षेत्र से भोग की तरफ चला जाता है। राहु जो है फ्रॉड का कारक भी है। अब ऐस अब जो इंसान के इतने फॉलोअर्स हों या मतलब इतना इसका नाम हो अध्यात्म के क्षेत्र में, और वो भोग की तरफ चला जाता है, अपने फॉलोअर्स के साथ एक तरह से वो छल कर देता है।
ठीक है, तो ये तो एक एग्जाम्पल है जिसमें एक पुरुष का ये जन्म पत्रिका है, जातक की, पुरुष जातक। अब हम नंबर दो एग्जाम्पल को लेंगे। अब यहाँ देखेंगे कि किस तरीके से जो परिवर्तन योग है वो जिंदगी में अपना रोल अदा करता है। अब यहाँ आप देखिए कि पंचम भाव के अंदर चंद्र, शुक्र और राहु हैं, लगन में बृहस्पति है, छठे में बुध है और दसम में शनि है और केतु है, सप्तम भाव में सूर्य और मंगल है। ठीक है, तो यहाँ पर शुक्र और सूर्य का जो है वो परिवर्तन हो रखा है। सूर्य जो है वो तुला राशि में है और जो शुक्र है वो सिंह राशि में। ठीक है, अब जो शुक्र है वो चंद्रमा और राहु के साथ है। ठीक है, अब चंद्रमा, ये स्त्री जातक का जन्म पत्री है। जो चंद्रमा है वो अडल्टरी का कारक है, अनैतिक संबंधों का कारक है, अनैतिक यौन संबंधों का कारक है। ठीक है, और राहु जो है एम्पलीफायर है और साथ में राहु जो है सीक्रेट चीजों का, सीक्रेट अफेयर्स का, गुप्त संबंधों का भी कारक है। तो ये स्त्री जातक अपने लाइफ के फर्स्ट पार्ट में मल्टीपल मेल पार्टनर्स के साथ, मतलब कि बहुत सारे पुरुष इसकी जिंदगी में रहते हैं, इनके अनैतिक तौर पर शारीरिक संबंध जो है ये स्त्री जातक जो है स्थापित करती है। लेकिन अब यहाँ पे सूर्य और शुक्र का जो है वो एक्सचेंज है, और आप यहाँ पे देखेंगे सूर्य के साथ मंगल है और उसके पंचम भाव में केतु है सूर्य। ठीक है, और फर्स्ट हाउस के अंदर बृहस्पति है। अब आप देखिए कि जब शुक्र सेकंड पार्ट ऑफ लाइफ के अंदर सप्तम भाव के अंदर जाता है तो शुक्र का जो संबंध है वो केतु से बनता है। ठीक है, और बृहस्पति का एस्पेक्ट आता है, बृहस्पति की दृष्टि आती है सूर्य इसके ऊपर, शुक्र के ऊपर, सेकंड पार्ट ऑफ लाइफ के अंदर। यहाँ बहुत से लोग का क्वेश्चन आएगा कि केतु तो पहले भी उसको एक्सपेक्ट कर रहा था, तो भृगु नंदी नाड़ी के अंदर केतु को केतु और राहु का एस्पेक्ट नहीं लिया जाता, ट्राइन कनेक्शन बारह और दो का कनेक्शन हो वो लिया जाता है, लेकिन एस्पेक्ट का कनेक्शन नहीं लिया जाता राहु और केतु के उस संबंध में। और मेरा मत भी यही है, क्योंकि ये छाया ग्रह हैं तो जो छाया होती है उसका कोई मतलब एस्पेक्ट नहीं होता है, ठीक है। तो मैं भी इसी मत को फॉलो करता हूं। तो जब शुक्र जो है सूर्य के साथ आता है, सॉरी सप्तम भाव में आता है एक्सचेंज करके, तो उसके ऊपर केतु का प्रभाव आता है। केतु वैराग्य का कारण है, केतु अध्यात्म का कारण है, ठीक है। और जो बृहस्पति है उसकी दृष्टि को बहुत शुभ माना गया है। बृहस्पति जो है ज्ञान का कारक है, बृहस्पति गुरु का कारक है, टीचर का कारक है, बृहस्पति यूनिवर्सल जीव का कारक है, लेकिन स्त्री जीव का कारक शुक्र है, ठीक है। तो लेकिन जब बृहस्पति शुक्र को देखता है तो बृहस्पति अपनी शुभता, शुभ प्रभाव शुक्र के ऊपर डालता है। तो दूसरे चरण में अपनी जिंदगी के जो शुक्र है, स्त्री जो ये जातिका है, इनको किसी गुरु से इन इनका मतलब उनके गुरु के प्रभाव में आती हैं ये, और इनको एक स्पिरिचुअल गुरु मिलता है। वो स्पिरिचुअल गुरु इनको अपनी जिंदगी का जो तरीका है वो चेंज करने के लिए प्रेरित करते हैं, प्रेरणा देते हैं, और गुरु से इस स्त्री जातक को ज्ञान की प्राप्ति होती है। तो आप यहाँ देखेंगे कि ये स्त्री जातक है, सेकंड पार्ट ऑफ लाइफ में ये अपना भोग का जो जीवन है उनको त्याग कर ये अध्यात्म और धर्म की तरफ मुड़ जाती हैं और अपना आगे का जीवन जो है बहुत अच्छे से अध्यात्म में बिताती। अब आपने यहाँ पे देखा कि केतु का प्रभाव शुक्र पे आया है और बृहस्पति की दृष्टि शुक्र के पे पड़ी। यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि बृहस्पति ऑलरेडी ट्राइन कनेक्शन में भी था शुक्र के। तो इस तरह से यहाँ पर परिवर्तन ने, एक परिवर्तन योग ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो रोल प्ले किया, ठीक है, जातिका की जिंदगी के अंदर, और उसकी जिंदगी को नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ मोड़ा। केस वन में क्या था, एग्जाम्पल वन में क्या था कि परिवर्तन योग में वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ चला गया था। अब यहाँ पर हम एक चीज और मैं आपको क्ला इसमें एग्जाम्पल वन में दिखाना चाहता हूं। जब जीव जो है स्त्री ग्रहों के प्रभाव के अंदर होता है, है ना, तो मल्टीपल स्त्रियां आती हैं। क्या ये सबके साथ होता है? तो यहाँ पर मैं एक चीज बताना चाहूंगा कि जैसे तीन तरह के स्वभाव होते हैं राशियों के, द्विस्वभाव, चर और स्थिर। तो सबसे पहले आप देखिए कि जिस राशि में ये योग बन रहा है वो किस तरीके की है। स्थिर नेचर की राशि है, चर नेचर की राशि है या द्विस्वभाव ड्यूल नेचर की राशि है। अब आप देखिए जो ये जो ये राशि है मीन राशि, ये द्विस्वभाव राशि है, ड्यूल नेचर की राशि है, तो ड्युअलिटी को शो करती है। यहाँ जीव के जीवन में ड्युअलिटी भी आ रही, ठीक है। यहां आप देखेंगे कि ड्युअलिटी है, तो यहां हो क्या रहा है कि जीवन में योग के साथ भोग भी हो रहा है और मल्टीपल स्त्रियां जो हैं, मतलब मल्टीपल जो स्त्रियां हैं वो जातक के जीवन को इफेक्ट कर रही हैं, ठीक है। ये एक बहुत जरूरी टिप है। कई बार आप देखेंगे कि ऐसा योग है लेकिन वो चीज घटित नहीं हो रही है, वो मानसिक तौर पे इंसान सोच रहा है लेकिन फिजिकली मैनिफेस्ट नहीं हो रही है उसकी लाइफ के अंदर। तो आप यहाँ वहां देखेंगे कि ऐसा जो योग है वो स्थिर राशि में हो सकता है, है ना, तो वो थोड़ा स्थिरता दे देती है राशि उसके अपने स्वभाव के उस, लेकिन ये द्विस्वभाव राशि है, ड्युअलिटी नेचर है इस राशि, तो इस चीज को वो और एम्पलीफाई कर रही है, मतलब एक और एड ऑन हो रहा है योग के अंदर, तो योग और स्ट्रांगली लाइफ में घटित हो रहा है, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, आप इसको नोट करके रखिए। जब आप इस एक्सचेंज को या कहीं भी चार्ट में जो है इसको रीड करने के लिए यूज करेंगे तो ये टिप आपके बहुत काम आने वाली चीज है। तो दर्शकों, आज की चर्चा को मैं यहीं समाप्त करूंगा। और आज हमने चर्चा की परिवर्तन योग के अंदर, PLANETARY EXCHANGE के अंदर प्लेनेट कैसे काम करते हैं, परिवर्तन योग किस तरीके से काम करता है। अब मैं यहीं आपसे विदा लेना चाहूंगा। अगर आपको हमारे एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं, इस चैनल को लाइक करें, share करें और सब्सक्राइब करें। अगर आपके कुछ डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक मैं कमेंट सेक्शन सॉरी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप प्लेलिस्ट में पहले के जो लेक्चर्स हो चुके हैं उनको भी आप देख सकते हैं। नमस्कार।